कैसे आप लोग? बढ़िया, ग्रेट। आज हम लोग बहुत ही प्यारा सा टॉपिक करने वाले हैं, vector. यस, मजा आएगा। तो सबसे पहले फटाफट कॉपी पेन लेके हो जाना है तैयार, क्योंकि सबसे बेहतरीन नोट वही होगा जो खुद से करेंगे तैयार। ये जो हमारा पीडीएफ है ना, उस पीडीएफ को पहले डाउनलोड कर लेना और सामने में रखना है, तो कुछ ज़्यादा मजा आएगा। तो vector का, vector का फर्स्ट लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। तो vector को समझने से पहले कुछ बेसिक्स जानते हैं फिजिकल क्वांटिटी के बारे में। तो सबसे पहले जानना चाहते हैं हम लोग कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है। शॉर्ट में बोलेंगे, शॉर्ट में बोलेंगे, बोलेंगे पीक्यू। पीक्यू मतलब फिजिकल क्वांटिटी। ग्रेट। तो ये फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है इसको समझते हैं। तो बोलता है ऐसा क्वांटिटी जिसको हम मेजर कर सकते हैं उस क्वांटिटी को फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं, और जिसके टर्म में लॉज ऑफ फिजिक्स को एक्सप्लेन करते हैं। लॉज ऑफ फिजिक्स समझते हो ना, जैसे न्यूटन्स लॉ हुआ, ग्रेविटेशनल लॉ हुआ, गॉस लॉ हुआ, फिजिक्स के ढेर सारे लॉज हैं। उस लॉज को इस फिजिकल क्वांटिटी के टर्म में एक्सप्लेन करते हैं। तो इसका डिफिनेशन पहले कर देते हैं। तो बोलता है ऐसा क्वांटिटी जिसको हम मेजर कर सकते हैं वो क्वांटिटी कहलाता है फिजिकल क्वांटिटी। जरा लिख देता हूं मैं, the quantity, the quantity which can be measured physical quantity. जैसे कुछ एग्जाम्पल देते हैं, उसको देख के तुमको बताना है कि कौन सा इसमें फिजिकल क्वांटिटी है। मैं लिखना चाहता हूं। मैं सबसे पहला है of the following quantities called physical quantities. जैसे हो गया प्रेशर, ये प्रेशर फिजिकल क्वांटिटी है या नहीं। टाइम आ गया, एक एक करके समझना है, फील करना है। टाइम फिजिकल क्वांटिटी है कि नहीं है। फिजिकल क्वांटिटी मतलब वो क्वांटिटी जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं। मेजर मतलब मापना, और हर चीज को मापने का अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट होता है। जैसे कि हम लोग टाइम को नापेंगे तो अलग इंस्ट्रूमेंट होगा, जैसे प्रेशर को नापेंगे तो देख रहे हो ये प्रेशर नापने वाला इंस्ट्रूमेंट है, गाड़ी में हवा भरते हैं हम लोग। जैसे देखो मास है, क्या ये फिजिकल क्वांटिटी है? मास को मेजर कर सकते हैं। तो प्रेशर को तो बिल्कुल कर सकते हैं ना, प्रेशर को मेजर करने वाला मशीन होता है मैनोमीटर्स। टाइम को मेजर कर सकते हैं हम लोग, यस, स्टॉप वॉच है, घड़ी तो टाइम दिखाता है ना, स्टॉप वॉच है, इस तरह से टाइम को मेजर कर सकते हैं। इस चीज को मेजर कर सकते हैं, जब इसको मेजर कर सकते हैं तो ये फिजिकल क्वांटिटी हुआ। टाइम को भी मेजर कर सकते हैं, मास को, इसको तो सब जानते हैं, इसको भी मेजर कर सकते हैं। कैसे? जैसे तुम्हारा मास है 50 केजी, तो वेइंग मशीन पे जाते हैं और देख लेते हैं कि नहीं मेजर हो गया, यस, तो ये हो गया फिजिकल क्वांटिटी। टेम्परेचर ये भी हो जाएगा। लेकिन सवाल उठता है ये पटना, यस पटना मेरी जान, मुंबई मेरी जान, ये फिजिकल क्वांटिटी है कि नहीं? जैसे एक मैं देता हूं ट्री, ट्रीज, जैसे दे दो बिल्डिंग्स, बिल्डिंग, बिल्डिंग्स जो भी है, क्या ये फिजिकल क्वांटिटी होगा? बिल्कुल नहीं। पटना को मेजर करने का चीज नहीं है ना, ये तो रहने का एक जगह है, एक प्लेस है, एक नाम है एक शहर का, तो वो मेजर करने का चीज तो है नहीं, तो इसलिए ये वाला फिजिकल क्वांटिटी नहीं होगा। और ये मुंबई, मुंबई, अच्छा जैसे पटना है वैसे मुंबई है, ट्रीज, पेड़ पौधा वृक्ष, ये फिजिकल क्वांटिटी हुआ कि नहीं हुआ? ये फिजिकल क्वांटिटी नहीं हुआ। इसके टर्म में लॉज ऑफ फिजिक्स को एक्सप्लेन नहीं करते हैं हम लोग, यानी इसको मेजर करने का चीज नहीं है। बिल्डिंग्स, ट्री, ये सब फिजिकल क्वांटिटी नहीं होगा। लेकिन एक क्वेश्चन है कि ये वाला फिजिकल क्वांटिटी है कि नहीं? Number of hair in your head, number of hair in your head, number of coins in your pocket, number of pages in your copy, और हैप्पीनेस है लास्ट में। तो बताना है कि ये फिजिकल क्वांटिटी है कि नहीं। Number of hair in your head, क्या? अच्छा हेयर को गिन नहीं सकते हैं, फिजिकल क्वांटिटी नहीं हुआ, चलो काट दिया मैं। तो ये number of coins in your pocket, coins की तो नंबर हम लोग देख सकते हैं कितना है, तो ये फिजिकल क्वांटिटी। अच्छा देखता हूं, number of pages in your copy, तुम्हारे कॉपी में पेजों की संख्या, पृष्ठों की संख्या, क्या फिजिकल क्वांटिटी होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? ये तीनों का आंसर है नो। बोलेगा कारण, तो बोलेंगे ये सब एक नंबर है और नंबर फिजिकल क्वांटिटी नहीं आता है, यानी countable things are not physical quantity. Clear है? यानी ये तीनों में से इसका आंसर क्या होगा? यस, तीनों का एक ही आंसर होगा। लेकिन हैप्पीनेस, हैप्पीनेस को कैसे मेजर करेंगे? नो सर, ये मेजर नहीं होगा। तो हैप्पीनेस फिजिकल क्वांटिटी नहीं होगा। ये सब क्लियर हो गया? तो क्लियर है कि फिजिकल क्वांटिटी क्या है, वो क्वांटिटी जिसको हम मेजर कर सकते हैं वो क्वांटिटी फिजिकल क्वांटिटी होगा। अब यहाँ क्लासिफिकेशन यानी पूरे के पूरे फिजिकल क्वांटिटी को दो कैटेगरी में बांटा गया है। कितना कैटेगरी में? दो कैटेगरी में। एक कैटेगरी मेरा है स्केलर और दूसरा कैटेगरी है vectors. स्केलर्स को अगर हिंदी में बात करूं तो इसको बोलते हैं अदिश, और इसका बात करूं तो इसको बोलते हैं सदिश। नाम से ही बहुत कुछ क्लियर है। अ मतलब नहीं, दिश मतलब दिशा, यानी जिसमें डायरेक्शन नहीं हो, और स्वदिश मतलब जिसमें डायरेक्शन के साथ, स्व मतलब सहित, दिश मतलब दिशा, यानी दिशा के साथ जो क्वांटिटी आएगा वो vectors कहलाएगा। और जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड हो, जैसे एक सवाल पूछता हूं तुमसे, जैसे मैं पूछूं कि तुम्हारा मास कितना है, क्या 50 केजी, 60 केजी, कोई बात नहीं। तो क्या तुमने बोला कि 60 KG due east, 60 KG due north, 60 KG up? नहीं ना। तो इसका मतलब हुआ कि सिर्फ 60 केजी अगर बोल देते हैं तो पूरा का पूरा मास जो है ना डिस्क्रिप्स, डिस्क्राइब हो जाता है। यानी सिर्फ मैग्नीट्यूड इज, सिर्फ मैग्नीट्यूड ही जरूरी है उसको डिस्क्राइब करने के लिए, डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। जैसे बोलूं कि टाइम क्या हुआ अभी, तो बोलते अभी 4 पी एम है सर, तो क्या बोलते हो 4 पी एम ड्यू ईस्ट? नहीं ना। 4 पी एम ड्यू नॉर्थ? नहीं, सिर्फ 4 पी एम बोल दिए तो टाइम क्लियर है, पूरी तरह से डिफाइन हो गया टाइम। लेकिन बोलूं टेम्परेचर कितना आज का, अच्छा आज का टेम्परेचर 40 डिग्री सी, अरे बहुत गर्मी है, 40 डिग्री सी ड्यू ईस्ट और ड्यू नॉर्थ तो नहीं बोला ना, यस, यानी सिर्फ 40 डिग्री सी बोला। तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ मैग्नीट्यूड बताने से काम हो गया, उसी को बोलते हैं स्केलर। तो स्केलर किसको बोलते हैं, थोड़ा सा लिख देता हूं मैं। कहता है the quantity which has only magnitude, या हिंदी में लिखेंगे ऐसा क्वांटिटी जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड हो यानी परिमाण हो। अंग्रेजी में लिखता हूं मैं the quantity, the quantity which has only magnitude is called scalars.
जैसे एग्जाम्पल अगर देना होगा तो क्या क्या देंगे, एग्जाम्पल तुझे मैं दिखा देता हूं। ये देखो कुछ क्वांटिटीज है जो स्केलर है। वाओ, लेंथ, लंबाई फिक्स है ना, डायरेक्शन उसका सब फिक्स है, इसमें दो मीटर है कि एक मीटर है। मास, डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। टेम्परेचर, डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। टाइम, डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। वर्क, कितना वर्क किया, ऐसा थोड़ा कि east west north south. Work, energy, कितना एनर्जी है, दो हजार कैलोरी रोज लेते हैं सर, दो हजार किलो कैलोरी रोज लेते हैं। तो इसमें डायरेक्शन की जरूरत तो है नहीं। जैसे पावर, कितना पावर है, कितना पावर मशीन का है, टू किलोवाट, तो क्या बोलते हैं two kilowatt due east north, बिल्कुल नहीं। प्रेशर, कितना प्रेशर है, ऐसा थोड़ा, ऐसा तो बोलते नहीं कि प्रेशर जो है ना टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ड्यू ईस्ट ड्यू नॉर्थ, ऐसा तो बोलते नहीं है ना। वॉल्यूम, जैसे बोलते हैं कि इसका वॉल्यूम कितना है, पांच लीटर है मान लेते हैं, तो बोलते हैं पांच लीटर पूरा पश्चिम। जैसे डेंसिटी, जैसे होते, जैसे कि सरसों के तेल में जब खरीदते हैं तो एक लीटर में नौ सौ दस ग्राम होता है, अब पेट्रोल में आज देखा मैं सेवन फोर्टी नाइन, यानी एक लीटर में सात सौ उनचास ग्राम, और किसी किसी में सात सौ पचास ग्राम होता है। हैवी ड्यूटी थोड़ा सा डेंसिटी बढ़ा देता है। तो इसका मतलब हुआ कि डेंसिटी का मतलब मास पर यूनिट वॉल्यूम, तो उसमें ऐसा नहीं ना बोलते हैं कि due east due west due north, इस तरह की बात तो करते नहीं है हम लोग। यस, तो सिर्फ, सिर्फ मैग्नीट्यूड बता देते हैं तो पूरा अर्थ क्लियर हो जाता है। उसी क्वांटिटी को हम लोग स्केलर बोलते हैं। धीरे धीरे सारा फंडा क्लियर हो जाएगा, बहुत इंजॉय करोगे। सवाल तो एक लाइन में बनेगा, देखना तुम। A quantity that has only magnitude and no direction. Clear है क्या होता है स्केलर? एक और एग्जांपल समझाता हूं मैं। स्केलर का खासियत यह है कि उसको सिंपल अलजेब्रा के लॉ से जोड़ा जा सकता है। जैसे देखो, अगर मैं बोलूं फाइव के जी प्लस थ्री के जी तो बराबर कितना हो जाएगा, एट के जी। नहीं, तो इसका मतलब इसमें डायरेक्शन की जरूरत नहीं, सिंपल अलजेब्रा के लॉ को पालन करता है, वही क्वांटिटी है स्केलर। फंडा तो क्लियर हो रहा होगा बिल्कुल। नेक्स्ट देखते हैं, इस फोटो को देख लो, दिल खुश हो जाएगा, आसानी से कर सकते हैं ना। फाइव के जी plus three K G is equal to क्या? <laughs> कोई बात नहीं, एट के जी, यानी इस वेइंग मशीन पर दोनों को डालेंगे ना तो यहां रीडिंग कितना का दिखाएगा, एट के जी का रीडिंग दिखाएगा। यही है तो टोटल मास दोनों मिलाकर क्या हुआ, इसमें किसी डायरेक्शन की तो जरूरत नहीं पड़ा ना, तो इसका मतलब इसी क्वांटिटी को हम लोग स्केलर बोलते हैं। अब बारी है vector की, तो देखते हैं कि vector क्या होता है। अब हम लोग, अब हम लोग देखेंगे कि ये vector क्या है। बहुत आसान है, पहले मैं समझाता हूं फंडा क्या है। तो कहता ऐसा क्वांटिटी जिसमें मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन भी हो, और एक और बात है विशेष, तो मैं लिखता हूं मैं पहले क्या होता है vector. The quantity which has the quantity which has magnitude, magnitude मतलब परिमाण, और दूसरा डायरेक्शन होना जरूरी है। डायरेक्शन का मतलब दिशा, और तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट, वो क्या है, यानी ये नहीं होगा तो vector नहीं होगा, प्रॉपर्टीज है वो, वो क्या है देखो, follows vector rule of addition, ये होना बहुत जरूरी है। यानी अगर कोई क्वांटिटी में सिर्फ मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन हो और ये तीसरा फॉलो नहीं करे तो क्या वो क्वांटिटी vector होगा? एक क्वेश्चन देता हूं तो समझ में आएगा, इसका अर्थ भी समझाऊंगा थर्ड पॉइंट का। तो पहले एक क्वेश्चन देते हैं तो क्लियर हो जाएगा फंडा। तो पहले क्वेश्चन लेते हैं, लिखते हैं any quantity having magnitude and direction both तो ऑप्शन है तुम्हारे लिए नंबर एक में must be a vector, B number may be a vector, number तीन में सी में can not be a vector और डी नंबर में मस्ट बी ए स्केलर। तो कौन सा तुम्हें ज्यादा अच्छा लग रहा है चारों में? एनी क्वांटिटी, एनी क्वांटिटी यानी कोई भी क्वांटिटी, एनी मतलब कोई, अ क्वांटिटी मतलब राशि, यस, कोई क्वांटिटी जो रखता है मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बोथ, यानी एक क्वांटिटी है जो मैग्नीट्यूड भी रखता है और डायरेक्शन भी रखता है। तो नंबर एक ऑप्शन में है मस्ट बी ए vector. तो पिक्चर बड़ा साफ है कि ये क्या होगा, क्या लिखा हुआ है, दो तीनों का होना जरूरी है। इसमें तो तीनों की गारंटी दे नहीं रहा है ना, सिर्फ दो ही के बारे में बोल रहा है। बोला मैग्नीट्यूड ही रखता है और डायरेक्शन रखता है, लेकिन तीसरा रखता है कि नहीं रखता है ये इसमें कहीं क्लियर है क्या? बिल्कुल क्लियर नहीं है। तो इसका मतलब हुआ कि ये हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि दोनों चीज तो रखता है लेकिन तीसरे के बारे में कोई डायलॉग्स नहीं है इसमें कि दिया ये फॉलो करेगा कि नहीं करेगा। ये क्या होता है मैं तुरंत समझाता हूं तुमको। इसका मतलब हुआ कि must guarantee, must be a vector मतलब निश्चित रूप से vector होगा ही। कैसे कह सकते हो, गारंटी तो नहीं है ना कि vector होगा ही। ये कह रहा है कि may be a vector, vector हो सकता है, चांस बनता है, तो ये हो जाएगा ना सही। ये बोल रहा है कि हो ही नहीं सकता है, ये कैसे बोल दिया हो ही नहीं सकता है? कहा है तीसरा लोग भी पालन करता तो हो जाता है कि नहीं। तीसरे के बारे में तो ये तो नहीं बोल रहा है कि पालन नहीं करेगा, थर्ड vector रूल को फॉलो नहीं कर रहा है, ऐसा तो कह नहीं रहा है इसका मतलब।
अब मस्ट बी स्केलर, ये भी कैसे कह सकते हो कि स्केलर होगा? क्लियर है? तो इसका आंसर क्या होगा? बी नंबर। यानी ऐसा क्वांटिटी जिसमें मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन भी हो और vector रूल को फॉलो करे, वही तीनों होना जरूरी है। थोड़ा इसका आइडिया देता हूं कि क्या होता है vector रूल ऑफ एडिशन। देखते हैं, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे देखो, मान लेते हैं कि ये है थ्री मीटर, ये एक vector है जो थ्री मीटर इधर गए, vector को तीर से दिखाते हैं, आगे समझाऊंगा। ये एक vector है थ्री मीटर का और ये एक vector है फोर मीटर का। तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट, यानी पहले डिस्प्लेसमेंट थ्री मीटर गए फिर फोर मीटर गए, तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा? रिजल्टेंट सेवन मीटर हो जाएगा मैग्नीट्यूड में। लेकिन दूसरा सवाल है कि यही थ्री मीटर इधर है, ओके, और ये फोर मीटर इधर है, तो हमको तो पता है तो डिस्प्लेसमेंट ये होता है, तो क्या ये रिजल्टेंट सेवन मीटर होगा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि अब तो ये न रिजल्टेंट हो गया, ये रिजल्टेंट हो गया। इसका मतलब हुआ कि तीन मीटर का एक डिस्प्लेसमेंट है और चार मीटर का एक डिस्प्लेसमेंट है, तो वो सेवन भी हो सकता है और फाइव भी हो सकता है। यहाँ आर बराबर क्या होगा, हमको पता है कि ये थ्री है और ये फोर है, तो फाइव हो जाएगा। इसका मतलब है कि जरूर कोई जोड़ने का नियम है जो तीन और चार को सात भी बना देता है और तीन और चार को पांच भी बना देता है। जैसे एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे कि मान लेते हैं ये एक पर्सन है, ओके, और इस पर एक फोर्स लगा इधर और एक फोर्स लगा इधर, ये एफ वन है और ये मान लेते हैं फाइव न्यूटन का लगा, और इधर है एफ टू, ये भी लगा फाइव न्यूटन का। तो बोलो इसका नेट फोर्स क्या होगा? एफ नेट, नेट फोर्स कितना होगा? जीरो, यानी पांच न्यूटन और पांच न्यूटन दो vector है, तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। लेकिन इसी में अगर ऐसा रहता कि ये ऐसा रहता, इस इधर लगता फाइव न्यूटन और इधर भी लगता फाइव न्यूटन, तो इस बार एफ नेट कितना हो जाएगा बच्चा? इस बार ये एफ जो है ना टेन न्यूटन हो जा रहा है। इसका मतलब हुआ कि जरूर कोई रूल है जो जोड़ कभी पांच और पांच को जीरो बना रहा है और पांच और पांच को कभी दस बना रहा है। यही रूल को आगे हम लोग देखेंगे, इसी रूल को पालन करना जरूरी है जो यहाँ समझाएंगे, हिडन है यहाँ पर।
तो इसका मतलब हुआ कि vector को जोड़ने के कुछ स्पेशल नियम होते हैं। एक सवाल है कि क्या electric current, electric current, electric current इसमें दो चीज होता है, मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होता है। लेकिन क्या vector है? शुरू में ही बताए थे, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन होना मुहर नहीं लगाता है कि वो vector होगा। वो vector हो भी सकता है, vector नहीं भी हो सकता है। लेकिन ये एक इलेक्ट्रिक करंट में क्लियर कट बात बताना है कि ये vector है कि नहीं है। तो इसमें इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पूरी तरह से क्लियर है। एक एग्जांपल भी आगे दूंगा कि अगर इधर से करंट आए पांच एम्पियर और इधर से करंट आए पांच एम्पियर और ये नब्बे डिग्री पर होता, मान लेते हैं साठ डिग्री पर होता, सिक्सटी डिग्री पर होता, तो ये टोटल करंट कितना होगा, आई आउट कितना हो जाएगा? यस, टेन एम्पियर। लेकिन यही अगर नाइंटी डिग्री पर होता, मान लेते हैं ये और ये के बीच में नाइंटी डिग्री है, और इधर से आता फाइव एम्पियर और इधर से आता फाइव एम्पियर, तो प्रश्न उठता है, सवाल उठता है कि इधर जो करंट आउट होगा वो बदल जाएगा कि वही रहेगा? इस, ये करंट तो दस एम्पियर ही रहेगा ना। तो इसका मतलब हुआ कि ये जो एंगल था ना, वहां पर देखे थे ना एंगल के कारण कुछ कुछ हो रहा था, चेंज हो रहा था। इसका मतलब हुआ कि ये एंगल पर अगर डिपेंड करता तो फाइव रूट टू होता, यहां पर फाइव रूट थ्री हो जाता, जो आगे समझाऊंगा। इसका मतलब हुआ कि इलेक्ट्रिक करंट में तो मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, लेकिन ये vector को जोड़ने वाला जो रूल है ना, उसको पालन नहीं करता है। तो ये vector हुआ कि नहीं हुआ? नहीं हुआ। तो लिखेंगे electric current has magnitude and direction both but not follows vector rule of addition. फंडा क्लियर है? यस। एक और है प्रेशर। प्रेशर के बारे में बात करते हैं। प्रेशर समझते हैं? Pressure, pressure P R E double S U R E, pressure P से डिनोट किया जाता है जनरली। तो जैसे कि ये बॉडी है, गोला है, और इधर से फोर्स प्रेशर लगा, इधर से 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 लगा। ओ, इसमें भी मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन है। मैग्नीट्यूड तो है, कितना प्रेशर लग रहा है, और डायरेक्शन भी है यहां पर, ऐसे ऐसे है ना डायरेक्शन। तो क्या ये vector होगा? हम्म, बिल्कुल नहीं, क्योंकि मैग्नीट्यूड है लेकिन डायरेक्शन स्पेसिफाइड नहीं है, नहीं फिक्स नहीं किया हुआ है, स्पेसिफाइड नहीं, डिफाइंड नहीं किया गया है। स्पेसिफाइड मतलब एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं है, कभी इधर है कभी इधर है, इधर कभी इधर कभी, यानी किसी रूल को फॉलो नहीं कर रहा है मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन वाली जैसे। तो इसका मतलब ये vector तो बिल्कुल नहीं है, ये एक क्वांटिटी होता है टेंसर, ये टेंसर में आ जाता है। तो टेंसर हमें पढ़ना नहीं है, इसलिए वो कुछ होता नहीं है, सिर्फ स्केलर होता है और vector होता है। या तो क्वांटिटी vector होगा या तो क्वांटिटी स्केलर होगा, टेंसर की बात नहीं करेंगे हम लोग। तो vector का कुछ एक दो एग्जाम्पल समझा देता हूं, है ना। एग्जाम्पल दूं vector का, एग्जाम्पल्स ऑफ vector. जैसे याद रखना डिस्प्लेसमेंट vector क्वांटिटी है, वेलोसिटी आगे सीखेंगे हम लोग, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, डिस्टेंस, फिर स्केलर आ जाएगा, एक एक करके सीखेंगे ना। Acceleration, force, torque, momentum, electric field, gravitational field. अभी सब चीज नहीं समझ में आएगा, अभी खाली डिफिनेशन समझ में आएगा। ये सब क्वांटिटी भी तुझे समझ में आएगी जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, फंडा क्लियर होते चलेगा और हम जान जाएंगे कि कौन स्केलर है और कौन vector है। ओके, यहाँ दिखाया हुआ है कुछ डायरेक्शन वाली चीज, हम फोर्स का कुछ डिफिने कुछ एग्जाम्पल्स दिखा दिए तुमको, देख लो ठीक से लिखा हुआ है, मजा आएगा प्रिंटेड फॉर्म में। जैसे वो भी इलेक्ट्रिक करंट वाला देखना था ना, ये भी देख लो। ये देखो क्या लिखा हुआ है, टोटल करंट इधर से फाइव एम्पियर, इधर से फाइव एम्पियर, आउट कितना होगा, आउट होगा कितना, टेन एम्पियर। एक और देख लेते हैं, यहाँ कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है, पढ़ लो, पढ़ लो, थोड़ा सा पढ़ लो, वीडियो पॉज करके पढ़ लो, वही सब लिखा हुआ जो मैं बोला। ओके नेक्स्ट, एक और सवाल का मजा ले लो, इसका आंसर दे के देखो क्या होता है। वीडियो पॉज करो, आंसर बताओ, क्लियर है? फाइव फाइव जीरो, यस। एक और सवाल का मजा ले लो, इधर से लग रहा है फाइव न्यूटन, इधर से लग रहा है फाइव न्यूटन, टोटल कितना होगा? सिंपल सा सवाल है, सिंपल सा सवाल है, कितना होगा? टेन न्यूटन। अब हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज को डील करेंगे, रिप्रेजेंटेशन ऑफ vector. देखते हैं कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा उसी के बारे में बात करेंगे हम लोग। रिप्रेजेंट का मतलब क्या होता है? रिप्रेजेंट का मतलब होता है प्रदर्शित करना। प्रदर्शित करना मतलब दिखाना, दर्शाना। तो vector को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? एक क्वेश्चन देता हूं, फंडा क्लियर हो जाएगा। देता हूं, दो ना, देखो, a vector is represented by option number A में ए बी सी डी करके दे लेता हूं। अब अपना दिमाग लगा के बताओ तो कौन सा होगा। A vector is represented by कौन सा? अच्छा, बी सी, कंफ्यूज है सर, कंफ्यूज है सर। एक और सवाल ले लेते हैं ना, फंडा तुम्हारा क्लियर कर देगा। देखो एक और सवाल है, कहता है एक vector, a vector is denoted by number A B C D option देता हूं मैं। हाँ, अब तो कंफ्यूज हो गए सर, क्या बोलूं, दोनों में आप ऑप्शन भी एक ही दिए हैं और बोल भी रहे हैं कुछ अलग अलग बात, कुछ उल्टा पुल्टा। रिप्रेजेंटेड का मतलब होता है प्रदर्शित करना और डिनोट का मतलब होता है सूचित करना। अच्छा, दोनों में बहुत ही मामूली सा अंतर है। वो क्या है मामूली सा अंतर, देखेंगे। इसको यूं ही रहने देते हैं और यहां मैं समझाता हूं रिप्रेजेंटेशन क्या होता है और नोटेशन क्या होता है, दोनों के बारे में यहां हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले याद कॉन्सेप्ट समझना है, कॉन्सेप्ट फंडा याद रखना। vector को एरो से रिप्रेजेंट करेंगे, एरो से लिख देता हूं मैं, a vector A vector is represented by an arrow. Arrow का मतलब हुआ ऐसे ऐसे, इसको हिंदी में बोलते हैं तीर, तीर से डिनोट करेंगे। जैसे ये हुआ, ये vector हुआ, जैसे ये vector हुआ, इसको हम लोग बोल देते हैं टेल और इसको हम लोग बोलते हैं हेड। ये हुआ टेल और ये हुआ हेड, ये हुआ vector का डायरेक्शन। vector को इसी एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। याद रखना बच्चों, vector को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? एरो से, यानी तीर से रिप्रेजेंट करेंगे, तीर से। कंफ्यूज मत करना, तीर से रिप्रेजेंट करेंगे, तीर से, तीर से एरो बना हुआ रहेगा ऐसे। और इसको बोलेंगे टेल और इसको बोलेंगे हेड, इसको बोलेंगे इनिशियल पॉइंट, इसको बोलेंगे फाइनल पॉइंट, इसको बोलते हैं ओरिजिन, इसको बोलते हैं टर्मिनस पॉइंट। तो ढेर सारा नाम है इसका, छोटा छोटा चीज है। ये हुआ टेल और ये हुआ हेड। क्लियर हो गया vector को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, क्लियर है। लेकिन एक क्वेश्चन है कि vector को डिनोट कैसे करेंगे। नोटेशन ऑफ vector, नोटेशन का मतलब होता है सूचित करना। सूचित करना मतलब क्या हुआ, जैसे तुम्हारा क्या नाम है, अच्छा क्या नाम है, ओंकार, वेरी गुड। कोई लड़का है, कोई लड़की है, सबका अलग अलग नाम है। कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, सबका सबका अलग अलग नाम दिया गया। क्यों दिया गया है? अच्छा, नोट डिनोट करने के लिए। अगर ये नाम नहीं होगा तो जैसे फोन करोगे, हेलो कौन बोल रहे हो, अब नाम ही नहीं, क्या बोलोगे? इसका मतलब हुआ कि नोटेशन देना जरूरी है। जैसे इसका नाम ही नहीं होता और बोलेंगे लाओ, क्या लाओ, नाम ही नहीं है, दिक्कत है। इसका मतलब डिनोट करना यानी सूचित करना, नाम देना जरूरी होता है। तो vector जैसे यही vector है और बोलेगा इसका नाम दो, तो ऐसा तो नहीं सकते टिंकू, पिंकू, पिंकी, सिट्टू, बिट्टू, मोहसिन, ऐसे तो नाम बिल्कुल नहीं दे सकते। तो इसका नामकरण अलग तरह से होता है, नामकरण एक तरह से हो गया। तो बोलता है कि इंग्लिश लेटर को यूज करना है, इंग्लिश लेटर ए हो या बी हो या सी हो, इंग्लिश लेटर को इस्तेमाल करना है और उसके ऊपर में एरो देके। पहला क्लियर है, English letter arrow over it. A vector is denoted by English letter arrow over it, या English letter bar over it, इसको बोलते हैं English letter bar over it, English letter bar over it. Clear है? यस। या कलर को अलग कर देता हूं मैं, बोल्ड करके, बोल्ड, ये बोल्ड नहीं हो रहा है, बोल्ड कर देता हूं ऐसे, ए या बी या सी, बोल्ड करके, यानी vector को English letter arrow over it, English letter bar over it, bold English letter से डिनोट करेंगे। अच्छा एक बात बताओ, अगर तुम हिंदी के स्टूडेंट हो तो क्या vector को ऐसे दिखाता जैसे बोलता क ख ग, ऐसे दिखाते? प्यारे बच्चों ऐसे बिल्कुल नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि vector जिन्होंने बनाया है उसने बोला है कि मेरे ही, मेरे ही लैंग्वेज में रखो, इंग्लिश में। कारण है कि ये हर जगह चलता नहीं है, ये पूरे वर्ल्ड में हर जगह रिकॉग्नाइज है। तो इसीलिए ऐसा चीज से क्यों ना डिनोट किया जाए जो सबको समझ में आए, जिसकी भाषा सब समझे, इसीलिए इंग्लिश लेटर का इस्तेमाल किया गया। क्लियर है बात? यस। तो मैं बो-, लिख देता हूं, मैं a vector is denoted by, लिख देता हूं a vector is denoted by an English letter. अब ध्यान से देखना क्या लिख रहा हूं मैं, एरो ओवर इट या बार ओवर इट। ओवर मतलब ऊपर, ऊपर, इसके ऊपर, या, या क्या, बोल्ड इंग्लिश लेटर। इस तरह से vector को डिनोट करते हैं हम लोग। मजा आ गया। अब हम लोग vector में मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन हो रहा था ना, उसको हम लोग देखते हैं क्या क्या हो रहा था कुछ कुछ vector में। तो अभी हम लोग vector को रिप्रेजेंट कर रहे थे, क्लियर हो गया। यानी vector अगर ये ऐसे लिखा हुआ रहेगा ना ऐसे, तो इस तरह से मान लेते हैं vector है, तो इसको हम लोग बोलेंगे टेल, इसको बोलेंगे हेड। ये मान लेते हैं पी है और ये मान लेते हैं क्यू है, ये मान लेते हैं पी है, इसको ये है क्यू, तो इसको क्या बोलेंगे, बोलेंगे पी क्यू vector. अच्छा ऐसा बोलो, अगर इधर रहता एम और इधर रहता एन, तो इसका क्या नाम देते, क्या नाम देते, एम एन ऐसे दे देते। देते क्या? बिल्कुल नहीं देते। तो फिर क्या देते, तो देते एम एन ही देते, लेकिन ये एरो हमेशा इधर रहेगा, ये ध्यान रखना। ये ऐसा नहीं कि अगर ये मान लेते हैं P है और ये Q है, तो ऐसा कर देंगे क्या, PQ vector को ऐसे, हरगिज मत करना ऐसे, हमेशा क्या करना है, इस तरह से करना है। P इधर है, Q इधर है, तो लिखना है PQ vector, ऐसे लिखना है। क्लियर है, PQ vector. ये एरो लेफ्ट से राइट ही जाना चाहिए। फंडा क्लियर है, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। तो अब हम देखना चाहते हैं कि vector का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। बोले थे ना vector में तीन चीज होता है। vector में क्या क्या होता है, vector में क्या क्या होता है, किसी भी vector में पहला होता है मैग्नीट्यूड, और क्या था, डायरेक्शन था, और तीसरा उसका प्रॉपर्टीज है। तो ये मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन को अब हम लोग समझते हैं। अब मुझे ये समझ में आ गया कि vector को कैसे दिखाएंगे, एरो से दिखाएंगे, एरो से, यस। और इसका नाम मान लेते हैं ए दे दिया, बी दे दिया, सी दे दिया। ये मत ऐसे ही अपने मन से ऐसे हम डंडा दे दिया हूं समझाने के लिए, ये अपने मन से एक डायरेक्ट दे दिया हूं समझाने के लिए। तो इसका अर्थ ये हुआ कि इसका कुछ ना कुछ लेंथ होगा, होगा ना लेंथ। हाँ, तो ये जो मैग्नीट्यूड वाली बात है ना, मैग्नीट्यूड वाली बात, यही लेंथ को ही हम लोग मैग्नीट्यूड बोलते हैं, यस। और उसी मैग्नीट्यूड को हिंदी में परिमाण बोलते हैं। परिमाण, परिणाम मत बोलना, परिमाण, यानी लेंथ ही मैग्नीट्यूड होता है। यानी मैग्नीट्यूड का मतलब लेंथ ऑफ एरो, एरो मतलब यानी एरो का जो डायरेक्शन है, एरो का जो लंबाई होगा ना, वो बताएगा मैग्नीट्यूड को। लेकिन अब क्वेश्चन उठता है कि डायरेक्शन क्या होगा। तो क्लियर है कि एरो का जो दिशा होगा ना, एरो का जो डायरेक्शन होगा ना, वही vector का डायरेक्शन होगा। यानी डायरेक्शन क्या बोलेंगे, direction of, direction of arrow.
डायरेक्शन ऑफ ए, तीर के जो दिशा होगी ना वही होगा vector का डायरेक्शन। अब एक प्रश्न उठता है कि इसके लंबाई को कैसे दिखाओ तुझे, कैसे डिनोट करें, वो जरूरी है। तो जैसे अगर बोले कि लेंथ ऑफ ए बताओ, जैसे बोलेगा मैग्नीट्यूड ऑफ ए, तो इसका मतलब हम क्या समझेंगे, ऐसे समझना, ए लिख देना है और इसमें ऐसे ऐसे कर देना है, this is magnitude of A, और इसको ऐसे भी कर देना, ऐसे भी, ये और ये सेम बताए, यानी जो तीर और डंडा है ना उसको हटा के फेंक देना है, मस्त हो जाना है और यूं दिखाना। ये मैग्नीट्यूड मतलब इसकी लंबाई को दिखा रहा है। और यही है, लिख देता हूं मैं, length of A, length of A, यानी इस vector की जो लंबाई होगी ना वही उसका मैग्नीट्यूड होगा। फंडा क्लियर है? और इसको इस तरह से हम लोग दिखाएंगे। जैसे कि अगर बोलता कि ये vector है और ये, जैसे कि बोलता है कि vector है और ये ए नाम का vector है, ए नाम का vector है और ये पांच मीटर है, तो इसका मतलब हुआ कि मैग्नीट्यूड ऑफ ए, यानी ये ए जो है ना ये है फाइव मीटर। फंडा क्लियर है पूरा? यस। देखते हैं नेक्स्ट। अब हम लोग देखेंगे कि vector को रिप्रेजेंट करने वाली जो बात है ना वो कुछ मजेदार है, उसको मैं समझाता हूँ क्या रिप्रेजेंट करना है। जैसे कि ऐसे दे देगा vector, बोलेगा ये ईस्ट है, ई ए एस टी, और ईस्ट को शॉर्ट में ई से दिखाएंगे, वेस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है, और हमारे पास ये एक vector आया और यहां से बनाया 60 डिग्री, और ये ए नाम का vector है और इसका लंबाई 5 मीटर है। तो मुझको बताना है कि ए बराबर लिखेंगे क्या, यही बात है, क्वेश्चन यही है कि ए बराबर क्या लिखेंगे। तो देखो एक बात तो बताए थे ना, vector में लिखना है मैग्नीट्यूड लिखना है और डायरेक्शन लिखना है, पहले तो मैग्नीट्यूड दिखाना है और फिर डायरेक्शन दिखाना है। तो इसका मैग्नीट्यूड क्या है, इसका मैग्नीट्यूड तो क्लियर हो गया 5 मीटर है, दिस इज मैग्नीट्यूड। अब क्या दिखाना है, डायरेक्शन दिखाना है। ये हुआ मैग्नीट्यूड। अब क्या दिखाना है, डायरेक्शन। डायरेक्शन क्या बोलेंगे, क्या वीडियो पॉज करके कॉपी में लिख के मिलाओ या बोलो। अच्छा देखता हूं मैं क्या, अच्छा ओके। इसको ऐसे बोलेंगे फाइव मीटर ड्यू। ड्यू मतलब जानते हो क्या होता है? ड्यू मतलब होता है के तरफ, ड्यू मतलब होता है के तरफ, और एक होता है ड्यू टू। बच्चा कंफ्यूज करता है, ड्यू टू का मतलब होता है कारण। दोनों डिफरेंट चीज है। कोई समझता है ड्यू और ड्यू टू एक ही चीज है। ड्यू टू मतलब कारण, तो क्या लिख दो, ड्यू टू लिख दूं पांच मीटर के कारण, नहीं, फाइव मीटर ड्यू। अब देखो यहां से ईस्ट से साठ बना रहा है तो बोलेंगे five metre due sixty degree, due sixty degree north of east, ऐसे लिखेंगे due sixty degree, due sixty degree north of east, ऐसे समझना है। ईस्ट से नॉर्थ की तरफ एक तीर लगा दोगे, ईस्ट से नॉर्थ की तरफ एक तीर लगा देंगे तो sixty degree north of east हो जाएगा। इसको ऐसे समझते हैं, एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं ना, ये मान लेते हैं साठ डिग्री है और उसी प्रकार से ये पांच मीटर है और ये रहा बी। तुलना करने में आसानी होगी। इसको क्या लिखे थे, five metre due sixty degree north of east, इसको लिखेंगे five metre due sixty degree south, south of east, sixty degree south of east. Clear है? तो इसको लिखेंगे five metre due sixty degree south of east, यानी ईस्ट से साउथ जाएंगे ना तो साठ डिग्री पर ये vector मिल जाएगा। फंडा इज क्लियर। तो तुम अपने मन से एक सवाल बना के दिखाओ मुझे, क्या होगा इसका आंसर। ये ईस्ट हुआ, नॉर्थ हुआ, वेस्ट हुआ, साउथ हुआ, ये रहा क्वेश्चन। यहां से देखो चार मीटर लंबा है और ये यहां से तिरपन डिग्री बना रहा है। ये नाम है सी। पहले हल्का देता हूं, उसके बाद दूंगा तुझे परेशान करने वाला। और ये मान लेते हैं फोर्टी नाइन डिग्री है, और ये भी है चार मीटर, और ये है डी। तो बताओ फटाफट सी को क्या लिखेंगे और डी को क्या लिखेंगे। कॉपी में लिखना है या बोलो क्या होगा, लिख दूं? तो इसको लिखेंगे, पहले लिखना है मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड कितना है, four metre, four metre due, four metre due तिरपन degree north of east, due fifty three degree नॉर्थ ऑफ ईस्ट, यानी ईस्ट से नॉर्थ की तरफ तिरपन डिग्री। इसको भी लिख देंगे, बहुत आसान है। क्या लिखेंगे? Four metre due six forty nine degree south, forty nine degree south of east. फंडा क्लियर हो गया। अब मैं एक सवाल दूंगा, अगर उसको बना देते हो ना तब तुमको मान जाएंगे, पक्का पक्का बना दोगे? चलो लो सवाल। ध्यान से देखना, कंसंट्रेशन बढ़ा के देखो। ये है एक सवाल, ये ए है, इसको बताओ, ये भी है फाइव मीटर और ये है तीसरा। देखो ये फाइव फाइव है, ये एट मीटर है, थोड़ा सा लंबा हो गया। मैग्नीट्यूड जब ज्यादा रहेगा तो लंबाई बढ़ जाएगी, बताया था ना, मैग्नीट्यूड बताता है लेंथ को। तो ये बी नंबर है और ये सी नंबर है मेरा, और ये यहां से थर्टी सेवन डिग्री है। बताना तीनों के बारे में बताना, ए क्या होगा, बी क्या होगा। वीडियो पॉज करोगे, तीनों का आंसर बनाओगे। यस पक्का, गलती होगा, बनेगा नहीं। अच्छा देखते हैं कैसे बनता है। हम्म, चलो मैं बताता हूं। पहला देखो, पहला में तुमने क्या लिखा, फाइव मीटर ड्यू सिक्सटी डिग्री, क्या लिखा, नॉर्थ ऑफ वेस्ट, ये लिखा था क्या? यस, अरे लिखा था तो, तो गलत हो गया। हम्म, ये कैसे हुआ? दिखाता हूं कैसे हुआ, समझ में आ जाएगा, अकल तुरंत खुल जाएगी। अकल जो है ना तुरंत खुल जाएगी। जरा ध्यान से देखो, ये इधर क्या है, ईस्ट है बिल्कुल, इधर क्या है, नॉर्थ है। अच्छा बोलो यहां से यहां नॉर्थ होगा तो यहां से यहां किधर क्या होगा, नॉर्थ होगा, तो इधर क्या होगा, ईस्ट होगा। अच्छा खेल बिगड़ गया। 60 degree, 60 degree north of east ना, ईस्ट से ना 60 डिग्री बना रहा है एंगल, तो क्या बोलेंगे 60 degree north of east. Yes, तो ये गलती कहाँ हुई समझ में आया बात? तो क्या लिखेंगे, नॉर्थ ऑफ वेस्ट नहीं लिखेंगे इसको, ऐसे लिख देंगे 5 metre due 60 degree north of east लिखेंगे। ये रहा मेरा सही जवाब, बी नंबर। बताओ बी का क्या होगा आंसर? क्लियर है? आराम से। इधर कौन सा डायरेक्शन होगा? नॉर्थ होगा। इधर क्या है? ईस्ट होगा। इधर क्या होगा? वेस्ट होगा। वेस्ट से 70 डिग्री नॉर्थ की तरफ बना रहा है, बोलेंगे 70 degree north of west. Yes, magnitude पहले लिख देना 5 metre due, 5 metre due 70 degree north of west, यानी वेस्ट से नॉर्थ की तरफ 70 डिग्री बात करेंगे हम लोग। फंडा क्लियर है? यस सर। सी नंबर क्या होगा? अब तो तुम बना दोगे तुरंत, तुरंत बन जाएगा। क्या होगा सी नंबर? देखो इधर है ईस्ट, इधर है साउथ, तो ये कैसे किया? बोलेंगे पहले तो 8 मीटर इसका मैग्नीट्यूड बैठा दो फटाफट। 8 मीटर इसका मैग्नीट्यूड हुआ, डायरेक्शन क्या होगा? आप बोलेंगे due 70 degree east of south, इधर है साउथ इधर है ईस्ट, तो क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे? ड्यू, ड्यू लिख देते हैं ना, due 37 degree east of south. वाह ग्रेट, ईस्ट ऑफ साउथ यानी साउथ से ईस्ट की तरफ 37 डिग्री। क्लियर है? तो अब मैं एक सवाल दे रहा हूं बनाने के लिए, और पक्का है कि तू गलती करेगा। चैलेंज, चैलेंज देता हूं बनाने के लिए। देखो कहता है represent the following vector. Question है क्या करना है, represent, represent the following vector. A number में A is equal to 5 metre due 20 degree west of south. B में 10 मीटर ड्यू 70 degree west of north, C में 60 degree east of north, east of north. ये तीन सवाल तेरा दिमाग हिला के रख देगा और मुझे यकीन है। <laughs> क्या यकीन है भाई, क्या यकीन है? बना लोगे? सवाल है सवाल, बनाने का कोशिश करो, बन जाएगा। दिमाग क्या लगाना है, कुछ गलती तो करोगे। पहला में क्या ध्यान देना है, साउथ से वेस्ट जाएंगे 20 डिग्री पर। देखो ये 5 मीटर है, 10 मीटर है, 2.5 मीटर है। मैग्नीट्यूड वाला बात दिमाग में रखना। मैग्नीट्यूड जब बड़ा होता तो डंडा बड़ा, मैग्नीट्यूड छोटा तो डंडा छोटा। इसको अगर ध्यान दोगे तो बन जाएगा। ये देखो नॉर्थ ऑफ वेस्ट और ये, ये इस तरह से 5 metre due 20 degree west of south. कैसे बनेगा? छोटा सा जगह यही हम इस्तेमाल कर लेते हैं। बना दूं? देखो बनाता हूं। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। Yes okay start. 5 metre due 20 degree south से वेस्ट ले जाओगे 20 डिग्री। इधर देखो साउथ है, साउथ से वेस्ट ले जाएंगे 20 डिग्री 5 मीटर। ये रहा 5 मीटर ए नंबर, साउथ से 20 डिग्री। यस, ये रहा ए, साउथ से वेस्ट की तरफ 20 जाना है, साउथ से वेस्ट की तरफ 20 जाना है। फंडा क्लियर है? यस। दूसरा है नॉर्थ से जाएंगे वेस्ट, यानी 70 डिग्री वेस्ट ऑफ नॉर्थ है, यानी नॉर्थ से जाएंगे वेस्ट, कितना जाएंगे 70। यहां देखो नॉर्थ से जाएंगे वेस्ट, यानी यहां से यहां 45 से थोड़ा सा ज्यादा जाएंगे 70, कितना है 10 मीटर। देखो इतना लंबाई अगर 10 5 का है तो 10 थोड़ा लंब डबल ना हो जाएगा इससे, इसका ठीक डबल 10 मीटर। यही गलती हुआ होगा तुमसे ड्रॉ करने में। यहां से 70 डिग्री वेस्ट ऑफ नॉर्थ, ये वाला नहीं ये वाला, ये वाला, ये 70 degree west of north, clear है। और सी नंबर में क्या होगा, 2.5 मीटर जो 60 डिग्री ईस्ट ऑफ नॉर्थ। इसका मतलब हुआ नॉर्थ से जाएंगे ईस्ट 60 डिग्री, नॉर्थ से जाएंगे ईस्ट 60 डिग्री और 2.5 मीटर मात्र, 2.5 मीटर मतलब इसका भी आधा ना, छोटा सा होगा सी नंबर, छोटा सा होगा ये 60 डिग्री। मजा आया? यस। तो आगे इसको बढ़ाता हूं मैं, क्लियर है फंडा? ओके। अब हम लोग बात करेंगे एंगल बिटवीन टू vector. ये रिप्रेजेंट करना सीख गए ना? बिल्कुल। एक और चीज सिखाता हूं, vector जब एक्स वाई प्लेन में आता है ना तो बच्चे का हालत खराब हो जाता है। तो vector जब एक्स वाई प्लेन में आएगा तब कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखो ये सवाल है, जब vector एक्स वाई प्लेन में लाई करेंगे तो क्या करेंगे। देखो जैसे छोटा छोटा एग्जांपल समझते हैं, जैसे इसको एक्स एक्सिस मान लो और इसको वाई एक्सिस मान लो। एक बात ध्यान देना, ये ओरिजिन हुआ ना, ओरिजिन से इधर को हम लोग पॉजिटिव एक्स एक्सिस बोलते हैं, ओके, और इधर को बोलेंगे निगेटिव एक्स एक्सिस, इसको बोलेंगे पॉजिटिव वाई एक्सिस और इसको बोलेंगे निगेटिव वाई एक्सिस। यानी इधर positive X axis, negative X axis, positive Y axis, negative Y axis. और एक vector मान लेते हैं यहां आया और ये एंगल बनाया इधर से 60 डिग्री और ये 5 मीटर है मैग्नीट्यूड और ये ए है नाम इसका, तो क्या नाम देंगे इसका। और दूसरा है ये vector एक्स इधर वाई इधर और ये इधर आया, इधर से बनाया 60 डिग्री और ये भी मान लेते हैं 5 मीटर ही है और ये बी है। तो बताना है कि ए को क्या लिखें और बी को क्या लिखें। बहुत ही शानदार और समझदारी वाला कॉन्सेप्ट है, एस सी वर्मा में दिया हुआ, इसी तरह का डिनोट करके क्वेश्चन दिया हुआ है। तो क्या लिखें, ए को क्या लिखें और बी को क्या लिखें, तो याद रखना क्या लिखना है, क्या लिखना है, लिख दो, उसका चेक कर लो कि सही हुआ कि नहीं हुआ। तो अब मैं समझाता हूं फंडा। यहां समझना है एक फंडा, क्या समझना है, फंडा, कॉन्सेप्ट समझना है। क्या है कॉन्सेप्ट? तो कहता है जब vector एक्स वाई प्लेन में लाई करेगा, कहां लाई करेगा, जब vector एक्स, इसको बोलते हैं एक्स वाई प्लेन, जब vector एक्स वाई प्लेन में लाई करेगा तो एंगल हमेशा मेजर करेंगे पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज में, anti clockwise, anti clockwise, anti clockwise में, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज में मेजर करेंगे। ये अंडरस्टूड होता है। जैसे रोड पर हम लोग जाते हैं कार चलाने के लिए, तो कार चलाने से पहले बोला जाता है कि लेफ्ट साइड से ड्राइव करना, नहीं, इसका मतलब वो अंडरस्टूड होता है ना कि चाबी कार के दी जाएगी तो गाड़ी कार रोड के लेफ्ट साइड से ड्राइव करेंगे हम लोग। उसी प्रकार से अगर कोई vector एक्स वाई प्लेन में है तो कुछ बात जो है ना अंडरस्टूड होता है, अपने मन से समझ जाना है, कुछ बोले या ना बोले, क्या समझ जाना है कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज में एंगल लेना है, ये साठ डिग्री तो हरगिज नहीं लेना है, लेना है तीस डिग्री। टोटल मिला के नब्बे होगा तो यहाँ साठ होगा या थर्टी होगा, यानी angle always positive X axis से एंटी क्लॉकवाइज में ही मेजर किया जाएगा। क्लियर है बात? तो लिख देता हूं मैं, when vector line X Y plane angle is always measured in anti clockwise sense with positive X axis. Clear है? लिखने की क्या जरूरत है, समझ जाओ। ठीक है, लिख देता हूं मैं। तो लिखेंगे ए बराबर फाइव मीटर मैग्नीट्यूड हो गया, और ड्यू सीधे सीधे लिख देना है, इधर ईस्ट वेस्ट कुछ नहीं, due thirty degree, due thirty degree with X axis. ये बाकी सब लिखने की जरूरत नहीं है, due thirty degree with X axis, X axis anti clockwise clockwise लिखने की जरूरत ही नहीं है। Five metre due thirty degree with X axis, बस सिंपल है। इसको क्या लिखेंगे, इधर से लेंगे क्या, नहीं नहीं इधर से नहीं लेंगे, ये वाला नहीं लेंगे, तो टोटल ये एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी होता है, उसमें से साठ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस डिग्री हो जाएगा। यस, तो इसको बोलेंगे five metre due, five metre due one twenty degree, five metre due one twenty degree with X axis. S C Verma में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन है क्या दिया हुआ है, जैसे बोलेगा कि रिप्रेजेंट करो, क्वेश्चन के रूप में है, रिप्रेजेंट करना है। पहला ए है three metre due twenty degree with X axis, और बी दिया हुआ है four metre due one hundred ten degree with X axis. तो फंडा क्लियर है, क्या करना है? <laughs> पूरा क्लियर है। क्या करना है, बहुत आसान है।
क्या करना है, पहला जो है ना, इसको एक्स एक्सिस लिए और ये वाई एक्सिस लिए, कोई कंफ्यूजन नहीं है, बहुत बढ़िया। अब क्या करेंगे, 3 metre you 20 degree with X axis, इसका अर्थ हुआ कि एक्स एक्सिस से 20 डिग्री पर एक vector लेना है 3 मीटर का, ये रहा एक vector. और दूसरा 110 डिग्री विथ एक्स एक्सिस, इसका मतलब इधर उधर नहीं, ऐसा नहीं समझने कि इधर जाएंगे, ये अंडरस्टूड है कि रॉन्ग साइड नहीं, लेफ्ट साइड से गाड़ी ड्राइव करना है, लेफ्ट साइड से गाड़ी ड्राइव करना है, इसमें भी लेफ्ट साइड है, यहां से यहां 90 है, उससे थोड़ा सा ज्यादा है, 110 डिग्री। ये vector बी है मेरा और मैग्नीट्यूड में 4 मीटर रखता है, और ये vector ए था। तो इस प्रकार से अगर vector एक्स वाई प्लेन में आएगा ना तो हम लोग रिप्रेजेंट कर देंगे। अब एक शानदार टॉपिक है इसके अंदर, एंगल बिटवीन टू vector, बहुत मजेदार और शानदार है। तो एंगल बिटवीन टू vector क्या है उस पे जरा बात कर लेते हैं हम लोग। ये एंगल बिटवीन टू vector अच्छा रहेगा नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, क्योंकि आज ज्यादा हो जाएगा। तो एक कुछ काम है जो सीट में तुम्हारे सीट में दिया होगा, ये सीट को क्या करना है, देखो शानदार तरीके से दिया हुआ। इस सीट में कुछ सवाल है वर्कआउट, कुछ वर्क करने के लिए तुमको घर में, जैसे तुमको क्या करना है ना, इसका स्टार मार्क दिया हुआ, ये 2 नंबर का सवाल बना लेना है, 2 नंबर का, 3 नंबर, 4 नंबर क्लास वर्क था, ये सब बना लेना है, 4 नंबर, 5 नंबर जो भी था। एंगल बिटवीन टू vector से पहले जो है ना सब पढ़ के रेडी रहना है। इसके साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।